Hi friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे आलू ग्रेवी। देखिए फ्रेंड्स, अभी आलू बनाने का हम स्टार्ट करेंगे। बहुत ही टेस्टी रहता है, आप एक बार बना के देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम तीन आलू उबाल के रखे थे। अभी हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई रखेंगे। अभी हम उसमें तेल डालेंगे, दो तीन स्पून तेल डालेंगे। अभी हम हाफ स्पून जीरा डालेंगे। अभी जीरा डालने के बाद थोड़ा सा ब्राउन होने के बाद हम एक ऑनियन बारीक कटा हुआ ऑनियन डालेंगे। अभी दो तीन हरी मिर्च डालेंगे। अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये तो आलू आलू ग्रेवी बनाने का बहुत ही आसान है, आप भी एक बार बना के देख लीजिए। अभी हम दो टमाटर कट करके रखे थे, अभी हम मिक्सी में पीस लेंगे। ये तब तक ब्राउन हो जाएगा। अच्छे से हम प्याज को मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी हम एक कैप्सिकम डालेंगे, वो भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा हल्का सा स्मूथ होने तक हम मिक्स करने के बाद थोड़ा लहसुन अदरक का पेस्ट भी डालेंगे। अभी हम मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी आलू कट किया सो हम डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट तक हम अच्छे से उसको मिक्स करके फ्राई होने तक हम रख देंगे। अभी हम अच्छे से मिक्स करके अभी वो अच्छे से फ्राई होने तक हम वेट करेंगे। अभी हम एक कटोरी में एक स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ स्पून हल्दी पाउडर और हाफ स्पून धनिया पाउडर और हाफ स्पून गरम मसाला हम और आधा स्पून जीरा पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे।
और एक स्पून दही डालेंगे। अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमारा आलू और प्याज अच्छे से फ्राई हो गया। अभी हम एक प्लेट में निकाल के रख देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ऐसा होना चाहिए। आलू और प्याज का हल्का सा स्मूथ होने के बाद निकालना चाहिए। अभी हम वही कढ़ाई में कढ़ाई में दो तीन स्पून ऑयल डालेंगे। अभी हम और मसाला सब मिक्स किया है, सो अभी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी गैस मीडियम आंच पे ही अच्छे से मिक्स करना चाहिए, नहीं तो दही फट जाता है। मेरे वीडियो को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक करना है। अभी हम दो टमाटर पीस के रखे थे, अभी वो भी डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे। अभी ऑयल छोड़ने तक हम अच्छे से उसको मिक्स करते रहना। अभी देखिए फ्रेंड्स, अभी थोड़ा सा ऑयल छोड़ने के बाद हम आलू प्याज डालेंगे। ये ग्रेवी रोटी के साथ और पराठे के साथ बहुत टेस्ट लगता है। आप भी एक बार बना के देख लीजिए। अभी हम सब डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर ले रहे। अभी दो मिनट ढक के रखेंगे, तब तक आलू सब अच्छे से मिक्स हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अभी अच्छे से मिक्स हो गया। अभी हमको कितना पानी चाहिए तो आप डाल सकते हैं। अभी इसमें हम थोड़ा सा गर्म पानी डाल रहे हैं। क्यों बोले तो सब्जी का टेस्ट अच्छा रहता है, ठंडा पानी से उतना टेस्ट सब्जी नहीं आता है। अभी पानी डालने के बाद अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आपको ग्रेवी कैसे चाहिए उसके हिसाब से हम आप पानी डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा सब्जी बनकर रेडी हो गया। अभी हम थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। आपको पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर देना।
देखिए फ्रेंड्स, अभी हमारा सब्ज़ी बनकर रेडी हो गया। अभी हम एक बाउल में निकाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा बन गया। आप एक बार बना के ट्राई कर दीजिए। अभी मेरे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, मेरे वीडियो को लाइक भी कर देना। Thank you मेरे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।